हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर periods के दौरान आप फिजिकल रिलेशन बनाते हैं या फिर सेक्स करते हैं तो क्या होता है, और periods के दौरान रिलेशन बनाना या फिर सेक्स करना सही है या फिर गलत, क्योंकि बहुत सारे कपल्स के मन में ये डाउट रहता है कि क्या वो periods के समय सेक्स कर सकते हैं या फिर नहीं, और इसका आंसर जानने के लिए वो इंटरनेट पर सर्च करते रहते हैं। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सो, पहले हम periods के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं। बहुत सारे महिलाओं के मन में, बहुत सारे पुरुषों के मन में और हमारे सोसाइटी में ये एक भ्रांत धारणा है कि periods बहुत गंदा होता है, ये एक अच्छी बात नहीं होता है। लेकिन ये सरासर गलत है, क्योंकि जिस दिन भी एक महिला का पीरियड स्टार्ट होता है उससे ठीक 14 दिन पहले यानी कि 14 दिन पहले उनके ओवरी यानी कि डिम्बाशय से एक एग निकलता है यानी कि रप्चर होता है। अगर वो एग स्पर्म के साथ मिल जाता है तो वो फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो जाकर यूटेरस के वाल में चिपक जाता है और वो महिला प्रेग्नेंट हो जाती है। और पूरे महीने भर यूटेरस अपने आप को इसी इम्प्लांटेशन के लिए तैयार करता है। बहुत सारे हार्मोन का रोल होता है जो कि यूटेरस के एंडोमेट्रियम लाइनिंग को मोटी करते हैं ताकि जो फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो आकर उसमें चिपक सके या फिर इम्प्लांट हो सके। लेकिन अगर एग स्पर्म के साथ नहीं मिल पाता है और फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है और इम्प्लांटेशन भी नहीं हो पाता है तो जो यूटेरस तैयार हुआ होता है इम्प्लांटेशन के लिए, वो यूटेरस का जो लाइनिंग यानी कि एंडोमेट्रियम लाइनिंग वो झड़ जाता है या फिर श्रेड अप हो जाता है, जिसको कि हम periods बोलते हैं। तो इसीलिए periods एक नेचुरल फेनोमेना होता है यानी कि प्राकृतिक प्रक्रिया होता है जो कि हर महिलाओं को आता है। तो चलिए हम बात करते हैं कि अगर आप periods के दौरान रिलेशन बनाते हैं तो क्या होता है। सो periods के दौरान अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो उसका दो डायरेक्शन होता है। सो, पहली बात तो ये है कि अगर आप periods के दौरान रिलेशन बनाते हैं तो आपके शरीर में बहुत सारे हैप्पी हार्मोन्स बनते हैं, जैसे कि एंडोर्फिन्स, ऑक्सीटोसिन, डोपामाइन, वैसे हैप्पी हार्मोन्स बनते हैं। सो periods के दौरान जो भी सारे दर्द होता है एक महिला को पीएमएस के वजह से यानी कि प्री menstrual सिंड्रोम के वजह से, जैसे कि कमर दर्द, पेट दर्द या फिर सिर दर्द, ये सब दर्द इस हैप्पी हार्मोन के वजह से कम हो जाता है, क्योंकि एक महिला का जो पेन थ्रेशोल्ड यानी कि पेन को सहन करने का शक्ति बढ़ जाता है। इस इसके अलावा बहुत सारे महिलाओं को periods से पहले या फिर periods के दौरान चिड़चिड़ापन होता है, उनका मूड स्विंग्स होता है। तो periods के दौरान अगर वो रिलेशन रखती है तो इस हैप्पी हार्मोन के सिक्रेशन होने के वजह से ये चिड़चिड़ापन और मूड स्विंग्स का कंडीशन भी बेहतर हो सकता है। और बहुत सारे कपल्स नॉर्मल डेज में जब फिजिकल रिलेशन बनाते हैं तो उनको ड्राइनेस का शिकायत रहता है, लेकिन अगर वो periods के दौरान रिलेशन बनाते हैं ब्लीडिंग के वजह से वो ड्राइनेस का शिकायत नहीं रहता है, क्योंकि उस टाइम ब्लीडिंग हो रहा होता है। लेकिन इसके विपरीत अगर हम देखें, जनरली नॉर्मल डेज़ में एक महिला का जो वेजिनल पीएच होता है वो 3.8 से 4.5 होता है, जो कि एसिडिक होता है। लेकिन periods के दौरान एक महिला का जो वजनल पीएच होता है वो अल्कलाइन होता है, इसीलिए periods के दौरान अगर एक महिला रिलेशन रखती है तो उनको इन्फेक्शन होने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है, जैसे कि फंगल इन्फेक्शन हो गया या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया या फिर एच आई वी के इन्फेक्शन या फिर हेपेटाइटिस का इन्फेक्शन या फिर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़, ये सब इन्फेक्शन होने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है, क्योंकि उस टाइम वजना का जो पीएच होता है वो एसिडिक ना होकर अल्कलाइन होता है। सो, इसीलिए अगर फिर भी आप periods के दौरान रिलेशन रखना चाहती हैं तो प्रोटेक्शन यूज़ करके रिलेशन रखिए, जैसे कि फीमेल कॉन्डोम हुआ या फिर मेल कॉन्डोम हुआ, ये प्रोटेक्शन यूज़ करके आप रिलेशन रख सकते हैं। ये पूरी तरह से आपके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन एक बात यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि periods के दौरान अगर आप रिलेशन रखना चाहती हैं तो मेल पार्टनर और फीमेल पार्टनर दोनों इच्छुक होना चाहिए, क्योंकि अगर मेल पार्टनर और फीमेल पार्टनर दोनों ही इच्छुक हो गए तभी जाकर ये जो हैप्पी हार्मोन रिलीज होता है वो एक महिलाओं को फ़ायदा दे सकता है। लेकिन अगर सिर्फ एक मेल पार्टनर इच्छुक हो गए तो फीमेल पार्टनर के शरीर में ये हैप्पी हार्मोन रिलीज़ नहीं होगा और उनका जो पेन थ्रेशोल्ड वो और भी ज़्यादा बढ़ सकता है। सो, यहाँ पर हम एक कंक्लूजन ड्रा कर सकते हैं कि periods के दौरान रिलेशन रखना सही है या फिर गलत, ऐसा भी कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है। अगर आप चाहें तो रिलेशन रख सकते हैं, अगर आप ना चाहें तो आप रिलेशन नहीं रख सकते हैं। सो, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो में दी गई जानकारी आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। सो और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए stay healthy and stay happy.